तो देखिए मैंने रख दिया है कढ़ाई, फिर मैं इसमें डाल रही हूँ घी, घर का देसी घी। आप चाहे तो कुकिंग ऑयल भी ले सकते हैं, बटर भी ले सकते हैं, जो भी आपका मन हो। तो मैंने देसी घी ले लिया क्योंकि इसका जो स्वाद है ना वो कुछ अलग ही आता है। तो मैंने ले लिया है। अब जब घी गर्म हो जाएगा तो फिर उसके बाद देन हम लोग लेंगे जीरा। जीरा डालेंगे और जीरा चिटक जाएगा अच्छे से। तो फिर उसके बाद मैंने काटा हुआ है सब। तो अभी दिखे, दिखाती हूँ आप लोगों की क्या क्या इसमें लगेगा। और देखिए मैंने प्याज ले लिया है, टमाटर ले लिया है। चार मैंने टमाटर, दो बड़े साइज़ के प्याज थे और मैंने मिर्च ले लिया। आप मिर्च जितना स्पाइसी आप खाना पसंद करते हैं उसी के हिसाब से आप मिर्च ले लीजिए। मेरी मिर्च जो है वो तीखी नहीं थी, तो थोड़ा सा जब मिर्च हो जाएगा फिर उसके बाद देन मैं प्याज डाल दूँगी। तो देखिए मैंने प्याज डाल दिया है और तब तक मैं भूनूँगी जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, ये तो सबको पता है। तो चलिए भून लेते हैं। और मैंने इडली बना के रख लिया, अगर किसी को इडली की भी रेसिपी जाननी होगी तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए भून लेते हैं प्याज को। बहुत ही देखिए हो गया है गोल्डन ब्राउन, हमारा प्याज अच्छे से भुन गया है। किसी भी खाने का टेस्ट तभी अच्छा लगता है जब उसमें प्रॉपर सब मसाले और सब अच्छे से भुने रहते हैं, तभी किसी चीज़ का टेस्ट अच्छा आता है। तो अब मैं ये टमाटर काट लूँगी। मैंने टमाटर ऐसे लंबा मैं काटती हूँ क्योंकि पकाने में बहुत ज़्यादा इजी रहता है, छोटा-छोटा काटने से वो पकता सही से नहीं है। और ऐसे अगर नहीं पकता तो मैं कलछी से अपने प्रेस कर देती हूँ तो काफ़ी अच्छे से पक जाता है। और मैं इसमें अब डाल दूँगी नमक स्वाद अनुसार जितना आपको लगे, ताकि हमारा मेरा जो प्याज है वो नमक की वजह से बहुत अच्छे से पक जाए। तो मैंने डाल दिया है नमक। उसके बाद अब इसको पका लेंगे ढक के। देखिए पक गया है काफ़ी अच्छा, देखिए आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से पक गया है। तो अब मैं इसमें डाल दूँगी लाल मिर्च पाउडर। आप चाहे तो हल्दी ले सकते हैं, बट मैंने हल्दी नहीं डाला, आप चाहे तो हल्दी हल्दी डाल सकते हैं। तो मैंने लाल मिर्च पाउडर मैंने डाल लिया है। फिर उसके बाद मैं लूँगी एक स्पून धनिया मसाला। धनिया मसाला मुझे बहुत अच्छा लगता है, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, तो मैंने ले लिया है धनिया मसाला। उसके बाद अब मैं इसको अच्छे से पका लूँगी धनिया मसाला को, थोड़ी देर तक पका लें, दो मिनट तक इसको अच्छे से पका लें। जब पक जाएगा हमारा धनिया मसाला तो ये मैंने देखिए राजेश का मैंने लिया है मीट मसाला। ये मसाला मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं इसको पता नहीं कितने सालों से मैं खा रही हूँ और बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है मीट मसाला। तो मैंने डाल दिया और मैं इसको ज़्यादा नहीं पकाऊंगी मसाले को। फिर उसके बाद देखिए मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है ताकि मेरी इडली जो ना वो सूखी सूखी ना लगे।
तो मैं पानी डाल के इसमें भी थोड़ा सा दो तीन मिनट में इसको पकाऊंगी, थोड़ा सा बॉयल उबाल आने लगेगा। देखिए आने लगा उबाल तो अब मैं अपनी इडली ले लूँगी। ये मैंने इडली बना के रख लिया है और उसको मैंने ऐसे पीसेस में काट लिया, आप देख सकते हैं। उसके बाद अब मैं डाल दूँगी इसमें। डालने के बाद बस पाँच दस मिनट में पकाऊंगी, पाँच मिनट हाँ पाँच मिनट पकाऊंगी। तो ऐसे पानी डालने से क्या होता है, जो हमारा मसाला होता है वो इडली के अंदर चला जाता है। अगर मैं पानी नहीं डालूँगी तो बहुत सूखा सूखा सा लगेगा, ऊपर ही मसाला रहेगा। और ऐसे पानी रहता है मसाला तो इडली के अंदर चला जाता है तो खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए हमारा पक गया है पाँच मिनट। अब मैं इसमें डाल दूँगी का मेन जान है मैगी मसाला। मैंने गैस बंद कर दिया है तो ये मैंने ले लिया है मैगी मसाला। उसके बाद गार्निशिंग के लिए मैंने ले लिया है।
हरा धनिया जो कि टेस्ट को बहुत बढ़ाता है और प्लीज़ आप लोग एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा और फीडबैक मेरे साथ शेयर करिए कि बहुत टेस्टी होता है।